नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अतुल और ये है Samsung Galaxy S21 FE 5G। दोस्तों, अगर आपने इस फोन को हाल ही में परचेस किया है और अगर आपने इस फोन का सेटअप कर लिया है तो जैसे ही आप अपने फोन में सेटअप कंप्लीट करोगे तो आपको चेंज करनी है ये 20 सेटिंग्स। अगर आप इन सेटिंग्स को चेंज करोगे तो आप एक प्रो यूजर की तरह इस फोन को यूज कर पाओगे। तो अगर आप चाहते हो आपके फोन को बेहतर तरीके से यूज करना तो आपको डेफिनेटली इन 20 सेटिंग्स को चेंज करना चाहिए। तो चलिए दोस्तों देखते हैं इन सभी 20 सेटिंग्स को वन बाय वन। दोस्तों, अगर आपको ब्राइटनेस को एडजस्ट करना हुआ आपके फोन में तो आपको दो बार स्वाइप करना पड़ता है। एक स्वाइप करोगे तो आपको ब्राइटनेस का स्लाइडर यहाँ पे शो नहीं करेगा, उसके लिए आपको दूसरा स्वाइप करना पड़ेगा इस तरीके से। बाद में नीचे आपको मिलेगा ब्राइटनेस का स्लाइडर। लेकिन अगर आप चाहते हो एक ही स्वाइप में मुझे ब्राइटनेस एडजस्ट करने का ऑप्शन मिले तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। उसके लिए आपको यहाँ पे थ्री डॉट्स पे टैप करना है, quick panel layout, brightness control और सेट कीजिए शो ऑलवेज, डन कीजिए। इसके बाद अब आपको एक ही स्वाइप करना पड़ेगा ब्राइटनेस को एडजस्ट करने के लिए, बस ऐसे, और आप अब यही से वन स्वाइप में ब्राइटनेस को एडजस्ट कर पाओगे। दोस्तों, अगर आपने अपने फोन में पिन सेट किया होगा तो जब भी आप अपने फोन को अनलॉक करते हो पिन से तो आपको ओके पे टैप करना पड़ता है। मैंने पिन को एंटर किया है, लेकिन जब तक मैं ओके पे टैप नहीं करूंगा तब तक मेरा फोन अनलॉक नहीं होगा। तो अगर आप चाहते हो बिना ओके पे टैप किए अपने फोन को अनलॉक करना तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो, आपको ओके पे टैप नहीं करना पड़ेगा। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, स्क्रीन लॉक टाइप में, पिन पे टैप कीजिए, अपना पिन वापस एंटर कीजिए और फिर ये जो सर्कल है confirm pin without tapping okay, इसमें टिक कीजिए, कंटिन्यू कीजिए, अपना पिन वापस कंफर्म कीजिए, ओके कीजिए। इसके बाद अब आपको ओके पे टैप नहीं करना पड़ेगा, आप बिना ओके पे टैप किए अपने फोन को अनलॉक कर पाओगे। आप देखोगे मैं पिन एंटर कर रहा हूं और मेरा फोन अनलॉक हो जाएगा बिना ओके पे टैप किए। तो आप फास्टर वे में अपने फोन को अनलॉक कर सकते हो इस तरीके से। दोस्तों, अगर आप अपने फोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर को और ज्यादा फास्टर करना चाहते हो तो आप इसे और ज्यादा फास्टर कर सकते हो। काफी जल्दी से क्विकली ये काम करेगा, स्कैन करेगा। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हो तो आपको जाना है सेटिंग्स में, बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी में, फिंगरप्रिंट्स में, और ये जो ऑप्शन है शो एनिमेशन when unlocking, इसे आपको ऑफ करना है। इसके बाद आपको जाना है ऐप्स में, फिल्टर के आइकन पे टैप कीजिए, यहाँ पे कीजिए शो सिस्टम ऐप्स को इनेबल, ओके कीजिए, सर्च कीजिए बायोमेट्रिक्स, आपको शो करेगा ये com dot Samsung dot android dot biometrics, इस पे टैप कीजिए और आपको जाना है बैटरी में और इसे सेट करना है पहले पे अनरेस्ट्रिक्टेड।
इसके बाद अब आपके फोन में फिंगरप्रिंट स्कैनर और ज्यादा फास्टर वर्क करेगा। आप देख सकते हो पहले से ज्यादा फास्टर हो चुका है। दोस्तों अगर आप कोई भी गेम प्ले करते हो और अगर आपको जानना हुआ कि इस गेम का एफपीएस कितना चल रहा है, सीपीयू लोड, जीपीयू लोड अगर आपको देखना हुआ रियल टाइम में, तो आप यहाँ पे एक पॉपअप विजेट Enable कर सकते हो स्क्रीन के ऊपर, ताकि आपको पता चले कि आपका गेम जो है कितने एफपीएस पे प्ले हो रहा है। तो इसे Enable करने के लिए आपको जाना है सेटिंग्स में, अबाउट फोन में, सॉफ्टवेयर इंफॉर्मेशन में, बिल्ड नंबर पे आपको लगातार सेवन टाइम्स टैप करना है, one two three four five six seven. अपना पिन एंटर करके आपको जाना है बैक सेटिंग्स में। सबसे नीचे आपको मिलेगा नया ऑप्शन डेवलपर ऑप्शंस का, आपको इस पर टैप करना है। नीचे आना है गेम्स में, आपको मिलेगा एक ऑप्शन जो है जीपीयू वॉच। आप देख पा रहे हो जीपीयू वॉच, आपको इसे ओपन करना है, इसे ऑन कीजिए। अब आप रियल टाइम में तीनों चीजों को शो कर सकते हो, एफपीएस, लोड मतलब सीपीयू, जीपीयू। लेकिन आप चाहते हो कि मुझे केवल एफपीएस ही देखना है तो आप दोनों को कीजिए डिलीट यहां से, और फिर एफपीएस पे टैप कीजिए, साइज स्मॉल कीजिए, नेम आप यहाँ पे चेंज कर सकते हो, मैं चाहता हूँ केवल एफपीएस शो करे, और फिर ओके कीजिए। इसके बाद आप अगर कोई भी गेम प्ले करोगे तो आप देखोगे ऊपर में रियल टाइम में कितना एफपीएस प्ले हो रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। और आप इसे हाइड भी कर सकते हो, तो आपको यहाँ पे मिलेगा जीपीयू वॉच का ये पैनल, हाइड कीजिए। अब यहाँ पे शो नहीं करेगा, वापस इसे शो करना है तो शो कीजिए इस तरीके से। आप इसे मूव भी कर सकते हो, तो आपको करना है इसे अनलॉक, फिर आप इसे जहां पे चाहे वहां पे मूव कर सकते हो इस तरीके से। और इसे ऑफ करने के लिए आपको करना है ऑफ पे टैप, अब ये वर्क नहीं करेगा। दोस्तों आप अपने फोन में जो व्हाट्सएप के डिलीट किए हुए मैसेज है आप उन्हें रीड कर सकते हो, और वो भी बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए। तो उसके लिए आपको ऑन करनी है एक सेटिंग, आपको जाना है सेटिंग्स में, notifications, advance settings, notification history, और आपको इसे करना है ऑन। अब मान लेते हैं मुझे व्हाट्सएप से कोई मैसेज आ रहा है, ठीक है, अब हेलो है लास्ट मैसेज, अब सामने वाले ने कोई दूसरा मैसेज मुझे सेंड किया है, लेकिन मेरे रीड करने से पहले ही उसने उसे कर दिया है डिलीट, जैसे कि आप देख पा रहे हो। मान लो मैंने इस तरीके से देखना मिस कर दिया, होता है कभी कि आप ऐसा देखना मिस कर दोगे, और मान लो उसने उस मैसेज को कर दिया है डिलीट, तो अगर आप जाओगे व्हाट्सएप में तो आप देखोगे दिस मैसेज वाज डिलीटेड, ऐसा शो कर रहा है, मतलब कि आप उसे रीड नहीं कर पाए। तो बस काफी आसान है, आपको जाना है सेम सेटिंग्स में जो हमने अब ऑन किया है, एडवांस सेटिंग्स, नोटिफिकेशन हिस्ट्री, और आपको जाना है लास्ट 24 आवर व्हाट्सएप पे टैप करना है, और ये है वो मैसेज जो छह बज के सात मिनट पे आया था, what are you doing today, और यही मैसेज था जो सामने वाले ने डिलीट किया था। तो आप इस तरीके से व्हाट्सएप के डिलीट किए हुए मैसेज बड़ी आसानी से रीड कर सकते हो इस ऑप्शन के जरिए। दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि अगर आप गैलरी में किसी भी कंटेंट को डिलीट करते हो तो जाता है रिसाइकल बिन में। जैसे कि मान लो मैंने इन फोटोज को कर दिया है डिलीट, ठीक है, और ये चला जाएगा मूव टू रिसाइकल बिन में। अब कई बार क्या होता है, रिसाइकल बिन में कई सारी फाइल्स होती है जो हमने डिलीट की हुई होती है। कभी-कभी रिसाइकल बिन काफी ज्यादा स्टोरेज ऑक्यूपाई करता है, तो अगर आप चाहते हो, आप अगर कुछ भी डिलीट करते हो तो आपको एक मिले पॉपअप जिसमें शो करे कि रिसाइकल बिन में कितनी स्टोरेज ऑक्यूपाई हो रही है, तो आप ऐसा भी इनेबल कर सकते हो। तो आपको जाना है गैलरी के सेटिंग्स में, अबाउट गैलरी पे टैप कीजिए। जो गैलरी का वर्जन लिखा हुआ है, वर्जन नंबर, उस पर आपको लगातार तेरह बार टैप करना है। इसके बाद बैक जाइए, नीचे आपको मिलेगा नया ऑप्शन गैलरी लैब्स का, आपको इसे ओपन करना है और आपको इस मेनू में एक ऑप्शन को ऑन करना है और ये है शो ट्रैश स्टोरेज इन्फो, इसे ऑन कीजिए। इसके बाद आपको गैलरी को करना है रिस्टार्ट। अब अगर मैं किसी भी कंटेंट को करूंगा डिलीट तो मुझे शो करेगा कि रिसाइकल बिन कितनी स्टोरेज ऑक्यूपाई कर रहा है। आप देखोगे रिसाइकल बिन 192.59 MB। इस तरीके से आपको पता चलेगा कि आपका रिसाइकल बिन कितना फुल है, कितनी स्टोरेज ऑक्यूपाई हो रही है उसमें। दोस्तों, आप किसी भी ऐप को पांच तरीके से अपने फोन में पॉपअप विंडो में ओपन कर सकते हो। पहला तरीका जो आप नॉर्मली यूज करते होंगे ये है ओपन इन पॉपअप व्यू। इस तरीके से आप रिसेंट ऐप्स में अगर किसी भी ऐप पे लॉन्ग टैप करोगे तो ओपन होगा पॉपअप विंडो में। आप एज पैनल से भी किसी भी ऐप को ओपन कर सकते हो पॉपअप व्यू में। आपको उस ऐप पे लॉन्ग टैप करना है और बीच में प्लेस करना है इस तरीके से। किसी भी नोटिफिकेशन पे अगर आप लॉन्ग टैप करोगे और आप उसे प्लेस करोगे बीच में तो ओपन होगा पॉपअप व्यू में। और जब कोई भी नोटिफिकेशन आती है ब्रीफ पॉपअप व्यू में, तब आप अगर उस पर स्वाइप डाउन करोगे तो आप उसे ओपन कर पाओगे पॉपअप व्यू में इस तरीके से। दोस्तों, आपके फोन में कई सारे ऐप्स ऐसे होंगे जो मल्टी विंडो सपोर्ट नहीं करते, मतलब कि आप उन्हें पॉपअप व्यू या फिर स्प्लिट व्यू में ओपन नहीं कर पाओगे। जैसे कि इंस्टाग्राम की बात कर लेते हैं, अगर मुझे इसे ओपन करना हुआ पॉपअप व्यू में तो आप देखोगे यहाँ पे ऑप्शन ही नहीं है, ना ही पॉपअप व्यू है और ना ही स्प्लिट व्यू है। तो अगर आप चाहते हो किसी भी ऐप को मल्टी विंडो में यूज करना, फिर चाहे कोई भी ऐप हो, आप सभी ऐप को मल्टी विंडो में यूज कर पाओगे। तो उसके लिए आपको एक सेटिंग्स को चेंज करना है, जाना है सेटिंग्स में, एडवांस फीचर्स में, लैब्स में, और ये जो ऑप्शन है multi window for all apps, आपको इसे ऑन करना है। इसके बाद अब आप इंस्टाग्राम को ओपन करना चाहो तो कर सकते हो पॉपअप व्यू में भी और स्प्लिट व्यू में भी। दोस्तों, आप कैमरा में अगर टैप करोगे स्क्रीन पे तो होती है दो चीजें, ये है फोकस के लिए और एक है एक्सपोजर के लिए। लेकिन ये दो चीजें हमेशा साथ में ही होती है, आप इन्हें अलग-अलग नहीं कर सकते। जहां पे होगा फोकस वहीं पे होगा एक्सपोजर। लेकिन आप चाहते हो कि किसी फोटो में आपको एक्सपोजर अलग प्लेस पे शो करे और फोकस अलग प्लेस पे हो, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। दोनों को आप अलग-अलग कर सकते हो एक ही फोटो में। तो आपको जाना है मोर में, प्रो मोड में, टैप कीजिए, अब लॉन्ग टैप कीजिए और फिर आप देखोगे इसे ऐसे स्लाइड करोगे तो ये है फोकस के लिए और ये है एक्सपोजर के लिए। अब दोनों अलग अलग हो चुके हैं। इस तरीके से आप एक ही फोटो में फोकस को और एक्सपोजर को अलग अलग करके फोटो कैप्चर कर सकते हो बड़ी आसानी से। आप अपने फोन में लॉक स्क्रीन में एक साथ 15 वॉलपेपर को सेट कर सकते हो। मतलब कि जब भी आप अपने फोन को अनलॉक करोगे तो आपको हर बार एक नया वॉलपेपर शो करेगा। तो अगर आप ऐसा करना चाहते हो तो आपको होम पेज पे लॉन्ग टैप करना है, जाना है वॉलपेपर इन स्टाइल में, गैलरी पे टैप कीजिए, जिस किसी फोटो को आपको सेट करना है उन्हें आपको करना है सिलेक्ट। तो मैं चाहता हूं इन 15 वॉलपेपर को ऐड करना, तो आप एक साथ 15 वॉलपेपर को ऐड कर सकते हो। तो मैंने सेट कर लिए हैं 15 वॉलपेपर। अब मैं करूंगा डन पे टैप। इसके बाद आपको करना है set on lock screen, skip कीजिए। अब आप देखोगे जब भी मैं अपने फोन को अनलॉक करूंगा मुझे मिलेगा हर बार एक नया वॉलपेपर। आप एक ही वॉलपेपर को अपने होम स्क्रीन पे और लॉक स्क्रीन पे दो अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हो। तो मान लेते हैं मुझे सेट करना है इसे, तो मैं करूंगा सेट एज वॉलपेपर। आपको सेट करना है होम एंड लॉक स्क्रीन। आपको क्या करना है, ये जो लिखा हुआ है सिंक माई एडिट्स, इसे करना है अनटिक। मैं चाहता हूं इसे इस तरीके से यूज करना, तो आप कर सकते हो जूम इन जूम आउट, इसे राइट लेफ्ट भी कर सकते हो, ऊपर नीचे भी कर सकते हो अपने हिसाब से। और मैं चाहता हूं इस तरीके से लॉक स्क्रीन पे इसे यूज करना और होम स्क्रीन पे इस तरीके से यूज करना, ठीक है। तो मैंने दोनों को कर दिया है चेंज। ये है दोनों एक ही वॉलपेपर, लेकिन मैंने अब दोनों को चेंज कर दिया है। तो लॉक स्क्रीन पे ये ऐसे शो करेगा और होम स्क्रीन पे ये ऐसे शो करेगा। तो मैं करूंगा set on lock and home, skip. अब आप देखोगे होम पे है ये वॉलपेपर और लॉक स्क्रीन पे है ये वॉलपेपर, दोनों अलग अलग है, दोनों की जो पोजीशन है या पोर्शन है अलग अलग है। इस तरीके से आप एक ही वॉलपेपर को दो अलग अलग तरीके से यूज कर सकते हो अपने फोन में। आपको इस फोन में मिलता है ड्यूल ऑडियो का फीचर, मतलब कि आप दो ब्लूटूथ हेडसेट को एक साथ कनेक्ट तो कर ही सकते हो, लेकिन आप दोनों में एक साथ म्यूजिक को भी प्ले कर सकते हो। तो सबसे पहले मान लेते हैं आपने म्यूजिक प्ले किया है, ठीक है। तो मान लेते हैं मैंने ये म्यूजिक को प्ले किया है, अब ये प्ले हो रहा होगा किसी एक हेडसेट में, लेकिन आपको क्या करना है, आपको जाना है आपके फोन के ब्लूटूथ सेटिंग्स में, बी पे लॉन्ग टैप कीजिए और दोनों को सबसे पहले कनेक्ट करना है, ठीक है। दोनों को कनेक्ट कीजिए, पेयर कीजिए, दोनों को मैंने कनेक्ट कर लिया, लेकिन अब जो प्ले हो रहा है म्यूजिक वो प्ले हो रहा है वन प्लस बुलेट्स में, मतलब इसमें, ठीक है। लेकिन मुझे प्ले करना है दोनों में एक साथ, तो उसके लिए आपको यहाँ पे मिलेगा मीडिया आउटपुट का ये टोगल या ऑप्शन, आपको इस पे टैप करना है।
और अब आपको मिलेंगे दोनों ईयरबड्स के नाम। आपको दोनों में टिक करना है। दोनों में टिक किया मतलब कि अब जो म्यूजिक है दोनों ईयरफोन्स में प्ले हो रहा है एक साथ। जैसे कि आपको पता ही होगा कि इस फोन में आपको मिलता है एज लाइटिंग का फीचर, मतलब कि कोई भी अगर नोटिफिकेशन आती है तो आपको मिलेगा एज में लाइटिंग इफेक्ट। लेकिन अगर आप कॉन्टैक्ट के हिसाब से कलर को चेंज करना चाहते हो, अलग-अलग कॉन्टैक्ट्स के लिए आप अलग-अलग कलर सेट कर सकते हो, मतलब कि आप कलर को देखकर ही पता कर पाओगे कि ये जो मैसेज है कौन से कॉन्टैक्ट से आया हुआ है। तो अगर आपको ऐसा Enable करना है तो आपको जाना है सेटिंग्स में, नोटिफिकेशंस में, ब्रीफ पॉपअप सेटिंग्स में। सबसे पहले आपको स्टाइल चूज करनी है, मैं करूंगा ग्लो, डन कीजिए। फिर आपको कलर बाय कीवर्ड पे टैप करना है, कॉन्टैक्ट का नाम यहाँ पे टाइप करना है, जैसे कि है अतुल, प्लस के साइन पे टैप कीजिए और मैं चाहता हूं इसके लिए येलो कलर, तो मैं करूंगा येलो कलर, डन। दूसरा कॉन्टैक्ट है होम, प्लस के साइन पे टैप कीजिए, इसके लिए मैं करूंगा कलर पिंक, डन। तो अब अगर होम और अतुल से कोई भी मैसेज आता है, फिर चाहे व्हाट्सएप से हो, Facebook, Instagram, Telegram, Signal, Snapchat, तो जो कलर मैंने चूज किया है उसी कलर में एज लाइटिंग इफेक्ट शो होगी। तो आप देखोगे पिंक कलर में ये एज लाइटिंग इफेक्ट ग्लो कर रहा है। और अतुल से कोई आता है मैसेज तो वो येलो कलर में शो करेगा। आप देख पा रहे हो ये है येलो कलर। लॉक स्क्रीन पे जो म्यूजिक पैनल की ट्रांसपेरेंसी है आप उसे भी चेंज कर सकते हो। जैसे कि मान लेते हैं अब यहाँ पे ये है ट्रांसपेरेंसी, इतने ट्रांसपेरेंट वे में शो कर रहा है ये म्यूजिक पैनल, लेकिन आप चाहो तो इसे चेंज भी कर सकते हो। तो आपको जाना है सेटिंग्स में, लॉक स्क्रीन में, विजेट्स में, म्यूजिक पे टैप करना है आपको और जो ट्रांसपेरेंसी है आप यहाँ से इसे चेंज कर सकते हो। अब मैंने किया है, मान लेते हैं 83%, तो अब आप देखोगे म्यूजिक पैनल इस तरीके से शो करेगा क्योंकि मैंने इसकी ट्रांसपेरेंसी चेंज कर दी है। इस फोन में आपको मिलता है इनबिल्ट ग्रामर चेक का फीचर, मतलब कि अगर आप कुछ भी टाइप करते हो इंग्लिश में और अगर आपको कोई भी ग्रामेटिकल एरर चेक करना हुआ और उसे करेक्ट करना हुआ तो आप कर सकते हो, और वो भी बिना किसी ऐप को डाउनलोड किए। तो सबसे पहले आपको जाना है कीबोर्ड के सेटिंग्स में, लैंग्वेज में, मैनेज इनपुट लैंग्वेज में इंग्लिश यूएस ये ऑन होना चाहिए। इसके बाद आपको जाना है बैक और ये सजेस्ट टेक्स्ट करेक्शन इसमें करना है इंग्लिश यूएस को ऑन। मैनेज ऐप्स में आपको करना है सभी के लिए ऑन। फिर आपको जाना है कीबोर्ड में इनपुट मेथड ग्लोब के आइकन पे टैप करके करना है इंग्लिश यूएस पे ऑन। जैसे कि मान लो मैंने टाइप किया है I am go school, I am go school, तो इसमें एरर है, आपको पता ही होगा। तो आपको नीचे लाइन शो करेगी ग्रीन लाइन, मतलब कि उसमें कुछ एरर है, तो आपको उस पर टैप करना है और फिर सजेशन शो करेगा कि इसके प्लेस पे होना चाहिए एम गोइंग।
इसके बाद स्कूल के प्लेस पे भी कुछ एरर है तो इस पर टैप कीजिए। स्कूल के प्लेस पर होना चाहिए टू स्कूल। तो इस तरीके से आप जो ग्रामेटिकल एरर है सेंटेंस में उसे करेक्ट कर सकते हो वन टैप में। आप अपने फोन में एक ही विजेट के प्लेस पे सात अलग अलग विजेट को सेट कर सकते हो, जिसे कहते हैं स्मार्ट विजेट। अगर आपको इसे यूज करना हुआ तो आपको लॉन्ग टैप करना है, जाना है विजेट्स में। सबसे पहले होगा स्मार्ट विजेट, आपको इसे टैप करना है। मान लेते हैं आपको इसे चूज करना है तो लॉन्ग टैप करके ड्रैग करके प्लेस कीजिए। इसके बाद आप देखोगे ये है वेदर, ये है क्लॉक। तो आपको अगर ऐड करना हुआ और कुछ तो आपको लॉन्ग टैप करना है। सेटिंग्स आप एक साथ यहाँ पे ऐड कर सकते हो। ऐड विजेट पे टैप कीजिए तो क्लॉक हो चुका है। ड्राइव ऐड कर लिया मैंने, इसके अलावा जीमेल ऐड कर लिया। तो एक साथ इस तरीके से आप सात विजेट को सेट कर सकते हो और इनके बीच में आप स्वाइप करके स्विच कर सकते हो इस तरीके से। Netflix, reminder, weather, clock, Chrome, drive आप देख पा रहे हो। आप अपने फोन में जो जेस्चर हिंट है, ये रहा जेस्चर हिंट, इसे भी हाइड कर सकते हो। हाइड करने के बाद भी आप उसे यूज कर पाओगे। इसके अलावा ऐप के बीच में स्विच भी कर पाओगे इस तरीके से। तो आपको अगर इसे हाइड करना है इस लाइन को, तो आपको जाना है डिस्प्ले में, नेविगेशन बार में स्वाइप जेस्चर को ऑन कीजिए। इसके बाद जेस्चर हिंट इसे ऑफ कीजिए। इसके नीचे फिर आएगा एक नया option, switch apps when hint hidden, इसे भी ऑन रखना है आपको। इसके बाद क्या होगा, मैं अब जेस्चर का यूज कर पाऊंगा बिना लाइन के। जेस्चर हिंट है नहीं, लेकिन फिर भी जेस्चर यूज हो रहे हैं, आप देख सकते हो। और ऐप के बीच में भी मैं स्विच कर सकता हूं इस तरीके से। आप जब भी किसी फाइल को शेयर करते हो तो आपको मिलता है शेयर शीट पैनल। जैसे कि मान लेते हैं मुझे इन दो फोटो को शेयर करना है, तो ये रहा शेयर शीट पैनल। और यहाँ पे नीचे आपको शो करेंगे कुछ ऐप्स, लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसे ऐप्स होंगे जो आपके काम के नहीं है, जिसमें आप किसी भी फाइल को शेयर नहीं करते। तो आप अगर अपने फेवरेट ऐप्स को ऐड करना चाहते हो, जो भी आप यूज करते हो ज्यादातर, उन्हीं को आपको यहाँ पे शो करना है, तो आप ऐसा भी कर सकते हो। उसके लिए आपको स्वाइप करना है और मोर पे टैप करना है, पेंसिल के आइकन पे टैप करना है। मान लेते हैं मैं यूज करता हूँ WhatsApp, Gmail, Samsung notes, photos, drive, Outlook. अब जो मैंने ऐप्स यहाँ पे ऑन किए हैं या सेट किए हैं, वही ऐप्स मुझे शो करेंगे शेयर शीट में। आप देखोगे अब मुझे किसी फोटो को शेयर करना हुआ तो जो मैंने ऐप्स सेट किए आप देख पा रहे हो, वही ऐप्स यहाँ पे शो करेंगे। तो शेयर करना फास्टर और ईजियर हो चुका है अभी। इस फोन में है एज पैनल का फीचर, लेकिन इस पैनल में एक पैनल को आपको ऐड करना है जो काफी काम का है, जिसके जरिए आप अलग अलग शेप में स्क्रीनशॉट को कैप्चर कर सकते हो। अपने किसी भी स्क्रीनशॉट से जो टेक्स्ट है उसे कॉपी कर सकते हो। तो आपको जाना है एज पैनल के सेटिंग्स में, आपको मिलेगा यहाँ पे सेटिंग्स का आइकन, उस पर टैप कीजिए। स्मार्ट सिलेक्ट आपको इसे ऑन करना है। तो मैं यहाँ पे अलग अलग शेप में स्क्रीनशॉट कैप्चर कर सकता हूँ। ये है पहला पैनल और ये है स्मार्ट सिलेक्ट। मैं रेक्टेंगल में इस तरीके से या स्क्वायर में ओवल में या राउंड में इस तरीके से कर सकता हूँ। इसके अलावा आप इस स्क्रीनशॉट को पिन भी कर सकते हो। तो मान लेते हैं मैंने इसे पिन किया, पिन टू स्क्रीन, तो ये ऊपर में ऐसे शो करेगा। फिर आप चाहे तो किसी भी ऐप में इसे लॉन्ग टैप करके इस तरीके से ड्रैग कर सकते हो और सेंड कर सकते हो। लेकिन और एक जो शानदार फीचर है इसका वो है टेक्स्ट को कॉपी करना। तो अगर आपको करना हुआ किसी टेक्स्ट को कॉपी तो पहले स्क्रीनशॉट कैप्चर कीजिए, फिर डन पे टैप कीजिए और फिर आपको मिलेगा टी का आइकन, ये रहा। टी के आइकन पे जैसे आप टैप करोगे तो यहाँ पे जो सारा टेक्स्ट है कॉपी हो जाएगा, आप देख पा रहे हो। और फिर आप यहाँ से कॉपी पेस्ट कर सकते हो। कॉपी किया और आपको जहाँ पे पेस्ट करना है वहां पे पेस्ट करिए। तो काफी शानदार फीचर है स्मार्ट सिलेक्ट पैनल का। आपके फोन में अगर कोई भी कॉल आएगा तो कॉन्टैक्ट के नाम के नीचे नंबर भी शो करेगा। लेकिन अगर आप चाहते हो जब भी कोई कॉल आए तो कॉन्टैक्ट के नाम के नीचे नंबर शो ना करे, केवल कॉन्टैक्ट का नाम ही शो करे, तो उसके लिए आपको जाना है फोन ऐप में, सेटिंग्स में, अदर कॉल सेटिंग्स में, और ये जो ऑप्शन है show contacts numbers in calls, आपको इसे ऑफ करना है। इसके बाद अब कॉल आएगा तो केवल कॉन्टैक्ट का नाम शो करेगा, कॉन्टैक्ट का नंबर शो नहीं करेगा। दोस्तों तो ये था इस वीडियो में। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप हमें पूछ सकते हो। आप मुझे इंस्टाग्राम पे या फिर ट्विटर पे भी मैसेज कर सकते हो। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों।